Hello guys, welcome back to my channel. तो गाइज आज हम बात करने वाले हैं इस Gestoford 200 mg capsule के बारे में। तो गाइज इस वीडियो में हम बात करेंगे इसके uses, side effects, precautions, doses and इसके सब्स्टिट्यूट्स के बारे में। तो गाइज अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो गाइज चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो हम इसे ओपन करके देख लेते हैं इसमें हमें क्या क्या देखने को मिलता है। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे इसमें हमें ये 10 कैप्सूल्स मिलते हैं। बिल्कुल जैसे कि देखा जाए तो सस्टेन 100, 200 सेम सस्टेन की तरह ही इसकी पैकिंग दी गई है। और पीछे से अगर हम बात करें तो ये Gestoford 200 mg जैसे कि आप पढ़ पा रहे होंगे यहाँ पर लिखा हुआ है, मेंशन्ड है। अब बात करें तो इस 10 कैप्सूल्स के बारे में तो ये आपको 290 रुपये का पड़ता है। और ये Gestoford 200 mg capsule Leeford health care का बनाया हुआ ब्रांड है और इसके अंदर माइक्रोनाइज्ड Progesterone कैप्सूल 200 mg मतलब कि Progesterone 200 mg होता है। तो गाइज ये एक सॉफ्ट जेलेटिन कैप्सूल होता है जो हमारे स्टमक में जाके इजीली डिसॉल्व हो जाता है। तो गाइज अब बात करें तो इस Progesterone कैप्सूल के बारे में, तो ये Progesterone वुमेन्स में पाया जाने वाला एक हार्मोन्स होता है। अगर किसी वुमेन्स में Progesterone की कमी होती है तो यह उसके मासिक धर्म की इरेगुलरिटी और प्रेगनेंसी को बनाए रखने में परेशानी का कारण भी बन सकता है। यह यूट्रस की परत को मोटा होने से रोककर यूट्रस कैंसर के ग्रोथ के रिस्क को भी कम कर देता है। यह यूट्रस की परत को अफेक्ट कर कंसीव करने में भी हेल्प करता है। तो गाइज अब बात करते हैं इसके यूजेस के बारे में। इस कैप्सूल को आप किन किन प्रॉब्लम्स में यूज कर सकते हैं। तो वुमेन्स मासिक धर्म के ना आने की प्रॉब्लम में इस कैप्सूल को इजीली यूज कर सकते हैं। नॉर्मल यूट्राइन ब्लीडिंग की प्रॉब्लम में, एडोमेटेरियल हाइपरप्लाजिया मतलब कि यूट्रस की परत हद से ज्यादा मोटी हो जाती है तो इस वजह से यूट्रस में कैंसर के कारण बन सकते हैं। तो इस प्रॉब्लम्स में भी आप इस कैप्सूल का इजीली यूज कर सकते हैं। और हार्मोन्स डिसबैलेंस की प्रॉब्लम में, इन सब प्रॉब्लम्स में आप इस कैप्सूल का इजीली यूज कर सकते हैं। वैसे तो ज़्यादातर इस कैप्सूल का यूज हार्मोन्स रिप्लेसमेंट थेरेपी के फॉर्म में ज़्यादा किया जाता है। अब बात करें इस कैप्सूल के साइड इफेक्ट्स के बारे में, तो इस कैप्सूल को लेने से आपकी बॉडी पर क्या क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। जैसे कि आपको बैक पेन हो सकता है, आपको चक्कर आ सकते हैं, हेडेक हो सकता है, थकान महसूस हो सकती है और कॉन्स्टिपेशन जैसी प्रॉब्लम भी हो सकती है। इस कैप्सूल को यूज करने से पहले आपको किन किन बातों का ध्यान देना चाहिए, जैसे कि अगर आपको एडिमा हो, ब्रेस्ट कैंसर हो, लीवर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो, पोरफायरिया की प्रॉब्लम हो, डिप्रेशन की प्रॉब्लम हो और ड्रग एलर्जी हो, मतलब कि इस कैप्सूल में दिए गए सॉल्ट से एलर्जी होना। अगर आपको इनमें से कोई भी प्रॉब्लम हो तो प्लीज़ इस कैप्सूल को यूज़ ना करें, पहले अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें फिर इस कैप्सूल को यूज़ करें। इस कैप्सूल के डोजेस के बारे में बात करें तो इस कैप्सूल को लेने का सबसे बेस्ट तरीका क्या है। वुमेन्स इस कैप्सूल को दिन में 1 से 2 बार कुछ खाने के बाद डॉक्टर की सलाह अनुसार इजीली ले सकते हैं। इस कैप्सूल को बिना डॉक्टर की सलाह अनुसार ना लें, क्योंकि पहले डॉक्टर आपकी मेडिकल कंडीशंस देखेगा फिर इस कैप्सूल को प्रिस्क्राइब करेगा, क्योंकि ये कैप्सूल एक हार्मोन्स रिप्लेसमेंट थेरेपी के फॉर्म में हमारी बॉडी में काम करता है। तो गाइज उसी के हिसाब से डॉक्टर इस कैप्सूल को प्रिस्क्राइब करता है। और इस कैप्सूल को प्लीज़ बच्चों से दूर रखें। हमारा एक दूसरा भी चैनल है, अगर कार से रिलेटेड आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप हमारे दूसरे चैनल पे भी विजिट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मैं उसका लिंक दे दूंगा, तो प्लीज़ एक बार जाके विजिट ज़रूर करिएगा।
और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वहाँ पर भी अपना ज़्यादा से ज़्यादा प्यार दिखाना। अगर आपको इस कैप्सूल से रिलेटेड अभी भी कोई भी डाउट है तो आप हमसे नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं या फिर आप हमसे डायरेक्ट इंस्टाग्राम पे भी बात कर सकते हैं। तो गाइस बस ये था इस Gestoford 200 mg capsule के बारे में। ये कैप्सूल आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर बहुत आसानी से मिल जाएगा। इनकेस अगर नहीं मिलता है तो आप मेडिकल स्टोर से बोल सकते हैं कि प्लीज़ ये कैप्सूल मंगा दीजिए, तो ईजिली मंगा देगा। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर ये वीडियो आपको किसी भी पॉइंट पे अच्छी लगी हो तो या फिर आपके लिए हेल्पफुल रही हो तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करे बिना मत जाना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching and take care.